नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। आज अपन बात करेंगे RPSC से जुड़े हुए सभी उन मुद्दों की जो एग्जाम से संबंधित, इंटरव्यू से संबंधित तथा उनकी भर्ती परीक्षाओं से संबंधित रहने वाला है। आज के इस वीडियोस में ये भी बात करेंगे किस प्रकार से उन भर्तियों का आयोजन स्थगित किया गया और किस प्रकार से RPSC के द्वारा जो चल रहे इंटरव्यूज थे उनको स्थगित कर दिया गया। हालांकि कैलेंडर पहले जारी कर दिया गया तो उसके बाद में किसी कारण से उन भर्तियों को इंटरव्यू जो हैं वो स्थगित कर दिए गए थे। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियोस को। बात करेंगे सबसे पहले राजस्थान में 9031 पदों पर होने वाली भर्तियों की रफ्तार जो है काफ़ी धीमी यहाँ पे देखने को मिली, जो कि RPSC के द्वारा विभिन्न डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज निकाली गई थी। अगर बात करें अनलॉक के बाद भी यहाँ पे चार महीने गुजर चुके हैं, लेकिन RPSC लॉकडाउन में ही यहाँ पे बैठा हुआ है, जिसमें बारह सौ पचानवे इंटरव्यूज भी यहाँ पे RPSC के द्वारा करवाए नहीं गए हैं। तो उसकी भी बात अपन इस वीडियोस में करेंगे। तो यहाँ पे अनलॉक के पाँच की शुरुआत होने के बाद भी RPSC अब तक यहाँ पे लॉकडाउन में ही है, यानी कि अनलॉक यहाँ पे राजस्थान हो चुका है, लेकिन फिर भी कोरोना वायरस का हवाला देते हुए यहाँ पे RPSC उन इंटरव्यूज़ को करवाने की मुशक्क़त नहीं कर रहा। उसके बाद में कारण ये भी बताया जा रहा है कि RPSC में काम की गति काफ़ी धीमी यहाँ पे बताई जा रही है, जबकि यूपीएससी का एग्जाम्पल लूँ, इसी के कंपैरिजन में RPSC कंपैरिजन में मैं आपको यूपीएससी का एक एग्जाम्पल दूँ, जो कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, जो हाल ही में आरपीएस जो कि RPSC की तर्ज पे आप लोग देख पा रहे होंगे काफ़ी बेहतरीन यहाँ पे काम कर रहा है। जो हाल ही में आरएस का सॉरी आईएएस का प्री एग्जामिनेशन जो कि 4 अक्टूबर को यहाँ पे आयोजित किया गया था, और इसकी प्रक्रिया की बात करें तो ये भी तय समय पे होती है, जिस कारण यहाँ पे केंद्र सरकार के दफ्तरों में तय समय पे अफसर यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे कोविड 19 के बावजूद भी यहाँ पे 2021 का परीक्षा कैलेंडर यूपीएससी यहाँ पे जारी कर चुका है, लेकिन ऐसा RPSC में देखने को नहीं मिला। इसी का एग्जांपल अगर एक अभी हाल ही में ले तो 4 अक्टूबर को यूपीएससी ने अभी हाल ही में आर जो आईएएस की प्री एग्जामिनेशन भी यहाँ पे करवा ली गई। उसी के बाद में इसके विपरीत RPSC की बात करें तो 2015 के बाद में कोई परीक्षा कैलेंडर यहाँ पे RPSC के द्वारा जारी नहीं किया गया। यही नहीं, पिछली भर्तियां भी इसमें अटकी हुई है, ये भी एक बड़ा मुद्दा यहाँ पे है। नेक्स्ट अगर बात करें तो नई भर्तियों यानी कि नई भर्ती परीक्षाओं के आयोजन को छोड़कर आयोग अगर लिखित परीक्षा के बाद में शेष बच रहे इंटरव्यू भी यहाँ पे पूरे करवा लेता तो ये भी यहाँ पे बारह सौ पचानवे अवसर कोरोना वायरस में विभिन्न डिपार्टमेंट्स में मिल सकते थे, लेकिन ऐसा RPSC के द्वारा नहीं किया गया। एक दिन पहले उन सभी इंटरव्यूज की एग्जामिनेशंस को यहाँ पे स्थगित कर दिया गया। आपको बता दें इंटरव्यू कार्यक्रम जारी होने के एक दिन पहले ही इन सभी इंटरव्यूज को स्थगित कर दिया गया था। हालांकि 27 अगस्त तक यहाँ पे एसआई भर्ती 2016 के इंटरव्यूज 511 पदों के लिए यहाँ पे करवाए गए करवाए गए थे आयोग के द्वारा।
उसके बाद बात करें विभिन्न भर्तियों में से दो से अड़सठ दिनों तक इंटरव्यू प्रक्रिया यहाँ पे आयोजित होनी थी। इधर अगर बात करें आरएस से 2018 को दो साल पाँच महीने यहाँ पे गुजर चुके हैं, लेकिन अभी इंटरव्यू शेड्यूल RPSC के द्वारा जारी नहीं किया गया। नेक्स्ट बात करें तो RPSC परीक्षा 2018 के एक हज़ार इक्यावन पदों शामिल करते हुए 9031 पदों पर भर्ती यहाँ पे परीक्षा अटकी हुई है, जिसमें अगर बात करें तो बारह पदों के लिए इंटरव्यूज यहाँ पे RPSC में बाकी हैं। उसके बाद भी अपन करेंगे कौन कौन से इंटरव्यूज यहाँ पे पेंडिंग है। तेईस पदों के लिए परीक्षाओं का आयोजन यहाँ पे RPSC के द्वारा अभी तक हो चुका है, लेकिन किसी कारणवश से इन भर्ती परीक्षाओं का परिणाम अटका हुआ है, यानी बाकी है। तीन सौ छप्पन पदों के लिए आवेदन RPSC के द्वारा भरवा लिए गए हैं, जो हाल ही में उनके एग्जामिनेशन RPSC के द्वारा नहीं करवाए गए। इसके अलावा अगर बात करें प्राध्यापक की 5000 पदों की काउंसलिंग भी यहाँ पे बीच में अटकी हुई है कोरोना वायरस का हवाला देते हुए। नेक्स्ट अगर बात करें तो acf समेत तीन सौ छप्पन पदों के लिए परीक्षा का आयोजन यहाँ पे RPSC के द्वारा करवाया जाना था, जिसमें पहली अगर बात करें तो acf और forest range officers grade first 2018 के 204 पदों के लिए 20 से 27 सितंबर के बीच में इस परीक्षा का आयोजन होना था, लेकिन यहाँ पे कोरोना वायरस को देखते हुए इस एग्जामिनेशन को यहाँ पे RPSC के द्वारा स्थगित कर दिया गया। नेक्स्ट अगर बात करें तो assistant statistical officers agriculture department में 2020 में 11 पदों के लिए जो भर्ती निकाली गई थी उसके एग्जामिनेशन यहाँ पे 21 सितंबर को होनी थी। इसी प्रकार से बात करें तो inspector factory and boiler factory एवं बॉयलर विभाग 2020 में दो पदों के लिए भर्ती भी यहाँ पे 25 नवंबर को प्रस्तावित है, हालाँकि अभी इसको यहाँ पे स्थगित नहीं किया। स्कूल लेक्चरर संस्कृत शिक्षा विभाग 2020 की बात करें तो यहाँ पे 22 पदों के लिए 14 से लेकर 18 दिसंबर तक यहाँ पे परीक्षा का प्रस्तावित या शेड्यूल यहाँ पे RPSC के द्वारा डाला हुआ है। उसी प्रकार से बात करें तो physiotherapist medical and health services department 2018 के अंदर जो निकाली गई थी टीएसपी नॉन टीएसपी एरियाज के लिए, वहां पे 30 पदों के लिए इसकी भर्ती का आयोजन जो है 23 नवंबर को यहाँ पे RPSC का प्रस्तावित किया गया है। उसी प्रकार से एग्रीकल्चर ऑफिसर्स एवं एआरओ 2020 के सत्तासी पदों पर 23 नवंबर को इस परीक्षा का आयोजन है प्रस्तावित RPSC के द्वारा डाला गया है। नेक्स्ट अगर बात करें तो दो दिन में दो महीने में निपट सकता है RPSC बारह सौ पिचानवे पदों के इंटरव्यूज करवा के। अगर बात करें आरएस से भर्ती 2018 में 2000 अभ्यर्थियों के इंटरव्यू अड़सठ दिन में यहाँ पे आयोजित करवा सकता है RPSC. उसी प्रकार से अगर बात करें तो पीआरओ के 26 पदों के लिए मात्र दो दिन यहाँ पे लगेंगे अगर RPSC चाहे तो इंटरव्यूज करवाना। उसी प्रकार से अगर बात करें तो ग्रुप इंस्ट्रक्टर यानी कि समूह अनुदेशक, surveyor, assistant apprenticeship group second प्राविधिक शिक्षा विभाग में चौंतीस पदों के लिए जो इंटरव्यूज करवाए गए का आयोजन होना था वो भी यहाँ पे RPSC के द्वारा अगर चाहे तो तीन दिन में उनका निपट जाएंगे। उसी प्रकार से उपाचार्य यानी कि वाइस प्रिंसिपल आईटीआई में प्राविधिक शिक्षा विभाग में जो वैकेंसीज छियासी पदों के लिए निकाला गया था उसका प्रस्ताव भी यहाँ पे इंटरव्यू का नौ दिन का डाला गया था। नौ दिन में वो इंटरव्यूज में यहाँ पे चाहे तो RPSC फिनिश कर सकता था।
उसी प्रकार से अगर बात करें तो खाद्य सुरक्षा अधिकारी यानी कि फूड सेफ्टी ऑफिसर्स के 98 पदों के लिए 8 दिन में इंटरव्यू का आयोजन यहाँ पे RPSC के द्वारा करवाया जाना था, लेकिन इन सभी एग्जामिनेशंस को कोरोना हवाला देते हुए या फिर अनेक प्रकार की राजनीतिक गतिविधियों को देखते हुए इस प्रकार के कदम यहाँ पे स्थगित किए और यहाँ पे RPSC ने बढ़ाए। हालांकि अभी ये एग्जामिनेशंस का शेड्यूल, इनके इंटरव्यूज अभी स्थगित किए गए हैं। कब यहाँ पे शेड्यूल जारी होगा अभी कंफर्मेशन लेटर यहाँ पे RPSC नहीं दे पा रहा। नेक्स्ट अगर बात करें तो यहाँ पे जो लखनऊ विश्वविद्यालय है उसके यहाँ पे कुछ सजेशन यहाँ पे RPSC को दिए गए हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत भी यहाँ पे साक्षात्कार यहाँ पे करवा सकता है RPSC. आयोग ने कोरोना की वजह बताते हुए 560 इंटरव्यूज को यहाँ पे स्थगित कर दिया गया, जबकि आसानी से अगर आयोग चाहे तो विश्वविद्यालय लखनऊ की तर्ज पे यहाँ पे RPSC भी इन कैंडिडेट्स का ऑनलाइन इंटरव्यूज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से करवा सकता है चाहे तो। नेक्स्ट अगर बात करें तो सरकारी विभागों में भर्तियों के समय पर प्रस्ताव RPSC को नहीं मिल पाते, इसी कारण RPSC द्वारा की गई सभी त्रुटियां के कारण यहाँ पे भर्तियां लेट हो जाती है। ये माननीय अपने आरडी सोनी जो पूर्व अध्यक्ष थे RPSC के, उनका यहाँ पे विचार प्रदर्शित किया गया है। नेक्स्ट अगर बात करें तो RPSC को राज्य सरकार के विभिन्न विभागों की अभ्यर्थना सही समय पर नहीं मिल पाती। अन्य भर्ती परीक्षाओं की एजेंसियां जो है वो भी तिथि को बदलती रहती हैं, इसी कारण भर्ती परीक्षाओं का कैलेंडर यहाँ पे तय समय पे RPSC के द्वारा जारी नहीं किया जाता। ये अपने शुभम चौधरी सचिव RPSC के द्वारा यहाँ पे कहना है। हालांकि इसमें कितनी सच्चाई है ये तो आप लोग देख भी पा रहे होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। अगर RPSC चाहे, अगर राज्य सरकार चाहे तो तय समय पे ये सभी भर्तियों का आयोजन एक कैलेंडर के माध्यम से एक तय सीमा अनुसार यहाँ पे आयोजित किया जा सकता है, लेकिन ऐसा ये लोग करते नहीं है और ऐसा संभव है नहीं फिर आपके सामने। नेक्स्ट अगर बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हो उन भर्ती की बात करेंगे जो 2380 पदों के लिए अभी तक RPSC के द्वारा इनका आयोजन करवा लिया गया है, लेकिन इनके एग्जामिनेशन शेड्यूल यानी रिजल्ट जो है वो अभी तक किन्हीं ना किन्हीं कारणों से अटके हुए हैं। अगर बात करें पहली भर्ती की तो यहाँ पे वेटनरी ऑफिसर स्क्रीनिंग टेस्ट 2019 900 पदों के लिए ये RPSC के द्वारा आयोजन करवा लिया गया है। उसी प्रकार से library grade second screening test की बात करें तो ये भी 12 पदों के लिए RPSC के द्वारा करवा लिया गया है। उसी प्रकार से लेक्चरर स्कूल एग्जामिनेशन 2018 संस्कृत शिक्षा विभाग में दो पदों के लिए इसका एग्जाम भी यहाँ पे RPSC के द्वारा करवा लिया गया है। असिस्टेंट प्रोफेसर ब्रॉड स्पेशलिस्ट चिकित्सा शिक्षा विभाग में 141 पदों के लिए इसका भी करवा लिया गया है। उसी प्रकार से सुपर स्पेशलिस्ट ये भी चिकित्सा शिक्षा विभाग में 35 पदों के लिए निकाली गई थी, उसका एग्जामिनेशन भी RPSC के द्वारा हाल ही में करवा लिया गया है। इसी प्रकार से एवोल्यूशन ऑफिसर्स का एग्जाम छह पदों के लिए करवा लिया गया। डिप्टी कमांडेंट का भी यहाँ पे तेरह पदों के लिए आयोजित करवाया गया था जो कि हो चुका है।
सीनियर डेमोन्स्ट्रेटर स्क्रीनिंग टेस्ट चिकित्सा शिक्षा विभाग में नौ तिरानवे वैकेंसीज के लिए करवाया गया था, वो भी करवा लिया गया है। असिस्टेंट इंजीनियर संयुक्त प्रतियोगी परीक्षा 916 पदों के लिए जो करवाई गई थी, हालांकि ये भर्ती काफ़ी पुरानी है, हाल ही में इसके परिणाम यानी कि असिस्टेंट इंजीनियर आईएन के एग्जामिनेशंस के परिणाम मेंस के अभी जारी नहीं किए गए। हालांकि इसको सबसे पहले इसी के परिणाम जारी करने चाहिए RPSC को। उसके बाद में अगर बात करें तो 560 पदों के लिए इंटरव्यूज भी यहाँ पे RPSC के द्वारा कोरोना को हवाला देते हुए यहाँ पे टाल दिए गए, जो कि मैंने स्क्रीन में हाईलाइट भी कर पा रहा हूँ। 2015 के बाद में अब तक जारी नहीं हुआ RPSC का कैलेंडर, यानी 2015 के बाद में RPSC ने किसी प्रकार का भी भर्तियों से संबंधित या फिर उनसे परीक्षाओं से जुड़े हुए संबंधित किसी प्रकार का कैलेंडर यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट्स के माध्यम से जारी नहीं किया। हालांकि यहाँ पे राज्य सरकार का ये कहना है कि हम RPSC को यूपीएससी की तर्ज पे करने की सोच रहे हैं। मुझे नहीं लगता कि वो इस व्यूज़ में एक परफेक्टली सोच पा रहे हैं, क्योंकि ऐसा जब भी हो पाएगा जब एक कैंडिडेट्स को एक टाइम पंक्चुअलिटी को देखते हुए उसका एग्जामिनेशंस का रिजल्ट, एग्जामिनेशंस कंडक्ट, कंडक्ट करवाने का दिन, उसके बाद में उसका टाइम पे उसका रिजल्ट या फिर उसकी विभिन्न प्रकार की प्रक्रिया से गुजरते हुए तय समय पे उसको ज्वाइनिंग दे देना, तभी ये संभव है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे राज्य सरकार इसमें अपनी पॉसिबिलिटी जता पाएगी, क्योंकि ऐसा कर पाना उसके लिए एक नामुमकिन है। क्योंकि जब छोटी से छोटी भर्ती अगर बात करें, RPSC की एक बड़ी से बड़ी भर्ती अगर बात करें तो यहाँ पे आरएस एक बहुत अच्छी प्रेस्टिजियस जॉब मानी जाती है, उसको भी हालात RPSC ने इस प्रकार से कर, करके पटक रखे हैं कि उस भर्ती को भी ये सक्षम नहीं है करवाने के लिए। मैं नहीं चाहूँगा कि ये चीज़ मैं बोलूँ, लेकिन मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इतने बड़े ऑफिसर्स यहाँ पे RPSC में बैठे हुए हैं, आईएएस रैंक का यहाँ पे बैठता है, क्या उसको ये पता नहीं रहता कि किस प्रकार से यहाँ पे एग्जामिनेशन को शेड्यूल जारी करना चाहिए? ना तो वो कोर्ट में जाए, ना फिर किसी प्रकार की ऑब्स्टेकल यहाँ पे क्रिएट हो, फिर भी वो ये लोग इस चीज़ को नहीं समझते हुए एग्जाम निकाल देते हैं, एग्जाम का रिजल्ट निकाल देते हैं, एग्जामिनेशंस करवा लेते हैं, या फिर मन चाही अपनी पॉलिटिक्स यूज़ करके यहाँ पे उस एग्जामिनेशंस को स्थगित भी कर देते हैं। तो ये मेरे पास में एक मेरा व्यूज़ था जो मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। तो ये अपने पास में थी आज की वीडियोज़ जो मैंने आपको इस वीडियोज़ के माध्यम से समझाने की कोशिश की, और सभी प्रकार की RPSC से जुड़े मुद्दे मैंने इस वीडियोज़ में समझाने की कोशिश भी की। RPSC के द्वारा कौन से एग्जामिनेशंस यहाँ पे आयोजित करवा लिए गए, कौन से एग्जामिनेशंस आयोजित होने हैं और कौन से एग्जामिनेशंस के आयोजित होने के बाद में सेकंड प्रक्रिया यानी कि इंटरव्यूज प्रक्रिया भी यहाँ पे पेंडिंग है। तो इस समस्त प्रकार की जानकारी मैंने आपको इस वीडियोस के माध्यम से देने की कोशिश की और ये भी कोशिश की कि किस प्रकार से RPSC का ढांचा जो है वो दिन दिन प्रतिदिन यहाँ पे खराब होता जा रहा है। तो ये अपने पास में थी आज की वीडियोस। मैं आशा करूंगा कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो अगर आप लोग हमारे इस चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन्स को दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि इसी प्रकार के अपडेट हम इसी चैनल के माध्यम से लाते रहते हैं। Thank you, धन्यवाद।